हेलो, हाइ, नमस्ते, जैजगनात, आप सबको स्वागत है मेरी चैनल ये मेरी जिन्दगी पर, मेरा नाम है अनन्या मिश्रा, आज मैं आप सबको दिखाने जा रही हूँ, कैसे मैं अपने तीन महिने के बच्चे को दूठ के मलाई का मसाज दे रही हूँ, और उस दूठ के मल हम दूद से उसके छाली को अलग कर लेंगे जो हम यूज करेंगे बच्चे के मसाज के लिए इतनी कॉंटिटी एनफ रहेगी तो हम लोग पहले पेस्ट के मसाज से स्टार्ट करेंगे तो मैं भी उसके फोराइड में लगाई हूँ मैं लाए तो दिरे दिरे ऐसे मूवमेंट से करना पड़े हूँ तरन हम लोग उसके चीक्स पे लगाएंगे जस्ट इन सर्कुलर मोशिं असे इसे करके नोस पे लाइक दिस पे अपर लिट्स पे और फाइनली अपन दे चेन यह जब पेस का पूरा खतम होगा तो उसके बाद हम लोग आएंगे टुवर्स दा नेक एरिया फिर इस पे करेंगे उसके स्टम नाप पे वह हम लोग इस तरह मूवमेंट करेंगे ताकि कुछ पी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम रहे कॉलिक पें रहे उस सब से रिलीफ मिल जाता है इफ यू डू रिलीफ मूवमेंट इसके हैं इसके मसाज करेंगे स्लाइटली लाइक डिस अब मैं आपको बताने वाली इसका बेनेफिट्स क्या है इसके न्यूमेरिस बेनेफिट्स है फर्स्ट बेनेफिट्स स्किन हमेंसा मॉश्राइज रहेगा एकदम ड्राय जो स्किन रहता है वैसा बिल्कुल नहीं रहेगा जो बहुत स्मॉल स्मॉल इश्यू रहता है स्किन के प्रॉब्लम्स रहते हैं वह सब एकदम नहीं रहेंगे अब हम लोग इसके पैरों पर मसाज करेंगे और इसका जो सबसे मेन बेनेफिट है वह है कि फैरनेस में हेल्प करता है जो बच्चों को फैरनेस का क्रीम ये वह आज बच्चों को नहाने के थर्टी मिनिट्स पहले लगा कर रखना है और जब 30 मिनिट्स हो जाए तब तक आप पर इसको लेके सन बाग दिला सकते हैं और फाइनली अफटर 30 मिनिट्स इसको आप अराम से वाश कर सकते हैं आदर उंदी वाटर से भी कर सकते हैं और अदर वई you can use baby show and wash it. वज अब दी देबिर उसके कंदों पे with slight motion कर सकते हैं and feet पे हलका downwards motion में कर सकते हैं. फिर उसके पैरों के पीछे and you are all set to go. तो मेरी मसाज तो हो गई अब उमीद है आप सबको पसंद आए मेरी वीडियो ऐसे ही और informative वीडियो के लिए do like, share and subscribe to my channel ये मेरी जिन्दगी फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक आप अपनों का अपना सब का ध्यान रखिए और खुश रहे हैं बाई बाई टिक केर